Hello friends, welcome to Easy Notes for you online study channel. आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी इस वीडियो में आज आपके साथ शेयर करने वाले हैं। एप्लीकेशन फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुकी है, साथ ही स्टार्ट हो चुकी है कंफ्यूजन भी, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे बच्चे कंटिन्यू मेरे से क्वेश्चन कर रहे हैं कि एनटीए की तरफ से जो सर्टिफिकेट मांगा गया है, चाहे वो कास्ट सर्टिफिकेट हो, पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट हो या ओबीसी एनसीएल का सर्टिफिकेट है, ये सेंट्रल लिस्ट चाहिए, अपलोड कैसे करें, हमारे पास अभी अवेलेबल नहीं है तो क्या एप्लीकेशन फॉर्म फिल करें या नहीं करें। तो बहुत सारी इस तरीके की कन्फ्यूज़न आपके एप्लीकेशन फॉर्म में देखने को मिल रही है। तो ऐसा है कि कन्फ्यूज़ मत होइए। यहाँ पर मैं एक स्क्रीनशॉट आपके साथ शेयर कर रही हूँ और यहाँ पर कंपलसरी ही नहीं है सर्टिफिकेट को अपलोड करना। यहाँ पर UGC NET application के फॉर्म में कहीं पर भी नहीं लिखा है कि आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट, पीडब्ल्यू सर्टिफिकेट या ओबीसी एनसीएल कोई जो सर्टिफिकेट्स हैं आपको अपलोड करने हैं, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। अगर आप देना चाहते हो, आपके पास है तो आप अपलोड कर सकते हो, लेकिन अगर नहीं है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो आप देख सकते हो इसको रेड लाइट में कहीं पर भी नहीं मेंशन किया गया है, ना ही डॉक्यूमेंट में कहीं पर भी शो किया गया है कि आपको सर्टिफिकेट की स्कैन कॉपी कंपलसरी इसमें लगानी है, कहीं पर भी मेंशन नहीं है। इसलिए अब आप लोग इस सर्टिफिकेट के लिए बिल्कुल परेशान मत होइए। हाँ, पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट ये चीज़ें ज़रूरत पड़ेंगी, क्योंकि जब एग्जाम टाइम पे आपको एक अपना जो वहाँ पर शो करना होगा तब वहाँ पर पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट आपको ज़रूरत पड़ेगी, एग्जामिनेशन सेंटर पे ज़रूरत पड़ेगी, अभी नहीं। ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट नहीं है कोई बात नहीं, जब आप एडमिशन लोगे उस समय आपके पास होना चाहिए। ओबीसी एनसीएल का नहीं है अभी, कोई बात नहीं, लेकिन पीडब्ल्यूडी क्योंकि आप जानते हो कि उसके लिए कैंडिडेट को एक अलग से अप्रोच किया जाता है, डेट इज़ वाई वो सर्टिफिकेट ज़रूरी है, लेकिन वो भी एग्जामिनेशन सेंटर पे जब आप जाएंगे तब ज़रूरी है। इसलिए आप लोग परेशान मत होइए, पूरा फॉर्म फिलअप करिए। और इस बार तो सबसे अच्छी बात यह है कि जब आप फॉर्म फिल करते हो तो यहाँ पर परसेंटेज, पहले क्या होता था कि अगर किसी को परसेंटेज याद ही नहीं आए कि मेरे परसेंटेज कितने आए हैं पोस्ट ग्रेजुएशन में, तो उसको सारे सर्टिफिकेट ढूंढने पड़ते थे। इस बार आपके पोस्ट ग्रेजुएशन के परसेंटेज नहीं पूछ रहे हैं, उन्होंने साफ कहा है 55% फॉर जनरल कैटेगरी हमें चाहिए और 50% अदर कैटेगरीज में चाहिए, बस उसी को ही उन्होंने कंसिडर किया है। तो इस बार बहुत ईजी है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना। कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, Telegram पर भी हमारे साथ जुड़ सकते हो। इन्फॉर्मेशन कैसी लगी एक बार लाइक शेयर करिएगा, अगर अच्छी लगी, मतलब थोड़ा रिलैक्सिंग लग रही है तो प्लीज़ एक लाइक और कमेंट ज़रूर करें। Thanks for watching.